जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। जैसा कि आपको पता है, इसके पहले मैंने आपको वीडियो में क्लास टेंथ साइंस के फिजिक्स पार्ट का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बता दिया है एंड बायोलॉजी पार्ट का भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बता दिया है। इस वीडियो में मैं आपको Chemistry पार्ट का बहुविकल्पी प्रश्न बताने वाला हूं, अर्थात ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने वाला हूं। जैसा कि आपको यह भी पता है कि आपके Board exam में इस वर्ष 20 मल्टी चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, अर्थात बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाएंगे। इस बार आपके Board exam में अति लघुत्तरीय प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। तो जितने भी पूछे जाएंगे यहाँ पे क्वेश्चन छोटे वाले, वह बहुविकल्पी के अंतर्गत होंगे। आपको ओएमआर सीट दिया जाएगा, ओएमआर सीट भरने के लिए बोलेगा, क्वेश्चन पूछा रहेगा 20, और वो इसके बारे में हम बाद में बात करते हैं, ठीक है। अभी हम वीडियो के बारे में बात करते हैं। देखिए 20 नंबर का क्वेश्चन बहुविकल्पी से आएगा। जैसा कि आपको पता है, देखिए साइंस तीन पार्ट में डिवाइड है। पहला आपका है फिजिक्स, दूसरा है आपका बायोलॉजी और तीसरा है आपका Chemistry. Chemistry से छह छह क्वेश्चन आएगा बहुविकल्पी का, बायोलॉजी से सात क्वेश्चन आएगा बहुविकल्पी का और फिजिक्स से भी सात क्वेश्चन आएगा बहु, अर्थात सात सात चौदह छह बीस क्वेश्चन बहुविकल्पी के आपके Board exam में पूछे जाएंगे। और मैंने आपको एक बार पहले भी बता दिया था कि देखिए अगर आप 90 परसेंट के ऊपर रिजल्ट लाना चाहते हैं, अर्थात 90 परसेंट प्लस रिजल्ट लाना चाहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि इस चैनल पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की तैयारी कराई जा रही है जो आपके Board exam में अधिकतर पूछे जाते हैं, जिनके पूछे जाने की संभावना होती है और जो पूछे जा चुके हैं। सभी क्वेश्चनों को मिलाकर यहाँ पे क्वेश्चन आपको बताए जाते हैं, जिससे आप बेहतर तैयारी कम समय में घर बैठे कर सको, ठीक है। तो देखो दोस्तों, हम यहां पर Chemistry के बहुविकल्पी प्रश्नों को बताने वाले हैं और यहां पे साइंस मैथ ही नहीं, जितने भी सब्जेक्ट आपके हैं सभी सब्जेक्टों की तैयारी कराई जाएगी। घर बैठे आप तैयारी कर सकते हैं। और मुझे आप कमेंट में बताइए कितने लोग नोट्स बना लिए, कमेंट में आप जरूर बताइएगा कि आपने नोट्स बना लिया है कि नहीं बनाया। सभी सब्जेक्टों का आप अलग अलग नोट्स बना लीजिए। देखिए बहुविकल्पी तैयार करने में ज्यादा वक्त नहीं लगता, सिर्फ आपको इसको कहानी की तरह पढ़ना है। क्वेश्चन को पढ़िए, इसका आंसर पढ़िए, क्वेश्चन पढ़िए, आंसर पढ़िए, इसमें आपको रट्टा मारने की जरूरत है नहीं। और बगल वाले को बोलिए पूछने के लिए, आपका सिस्टर है कोई, आपका भाई है या फ्रेंड है, उनसे बोलिए कि क्वेश्चन पूछे। आप क्वेश्चन पूछिए, पूछने के लिए बोलिए और आंसर आप बताते चलिए। इससे आपका क्या हो जाएगा, बहुविकल्पी प्रश्न आसानी से तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो चलो हम देख चलते हैं क्वेश्चन की तरफ और सभी क्वेश्चनों को बारी बारी से यहाँ पे बताते हैं, ठीक है। और जितने भी क्वेश्चन हम यहाँ पे करा रहे हैं, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन आपके Board exam में नहीं आएगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि नोट्स आप जरूर बनाएं और जो भी इस वीडियो में बताया जा रहा है उसको जरूर लिखें, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, निम्न में से कौन सी गैस को ताजा तेल के नमूने के लंबे समय तक परीक्षण अर्थात परिरक्षण, यहाँ परीक्षण नहीं रहेगा, परिरक्षण, परिरक्षण होगा, ठीक है, यहाँ पर लिख दीजिएगा परिरक्षण अर्थात भंडारण के लिए उपयोग किया जा सकता है। ऑप्शन ए कार्बन डाइऑक्साइड या ऑक्सीजन, दूसरा नाइट्रोजन या ऑक्सीजन, तीसरा कार्बन डाई या कार्बन डाइऑक्साइड या हीलियम, और चौथा ऑप्शन है हीलियम या नाइट्रोजन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, हीलियम या नाइट्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक भूरे रंग का चमकदार तत्व यक्स को वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर वह काला हो जाता है, इस तत्व का नाम लिखिए। देखिए क्वेश्चन काफी इंटरेस्टेड है, ऐसे क्वेश्चनों को आप आसानी से तैयार कर सकते हैं घर बैठे, और सभी सब्जेक्टों की मैं बार बार बोल रहा हूं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाओ। और हाँ, आपके लिए इतना मेहनत करता हूं, कम से कम वीडियो को लाइक तो जरूर कर दिया करो भाई। लाइक करने का कोई पैसा नहीं लगता और ना ही पैसा मुझे मिलता है लाइक करने का, ठीक है, इसलिए आप प्लीज लाइक जरूर कर दिया करिए, क्योंकि आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं तो आपका हक बनता है वीडियो को लाइक और डिसलाइक करने का, ठीक है। अगर पसंद आ रहा है तो लाइक करो, नहीं पसंद आ रहा है डिसलाइक करो, आपका हक है, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू का। बोला है एक भूरे रंग का चमकदार तत्व यक्स को वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर वह काला हो जाता है, इस तत्व का नाम लिखिए। तो पहला है कॉपर, दूसरा जिंक, तीसरा सल्फर, इनमें से कोई नहीं। देखिए कभी-कभी क्या होता है कि ऐसे लिखा हुआ मिल जाएगा कॉपर, जिंक, सल्फर हिंदी में, और कभी-कभी क्या होता है उसका प्रतीक दे देगा, जैसे कॉपर का सी you, zinc का जेड एन, सल्फर का एस, ऐसे प्रतीक देके भी पूछ सकता है, ठीक है। तो याद रखिएगा आपको कॉपर याद रखना है हमेशा, अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा, ये वाला क्वेश्चन आएगा तो कॉपर याद रखना, ठीक है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। लौह चूर्ण पर तनु हाइड्रोलिक, हाँ, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने से क्या होता है? स, सही उत्तर पर निशान लगाइए। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, ठीक है, A B C D. A है आयरन लवण एवं जल बनता है, बी है हाइड्रोजन गैस एवं आयरन क्लोराइड बनता है, सी है कोई अपक्रिया नहीं होती है, डी है क्लोरीन गैस एवं आयरन हाइड्रोक्साइड बनता है। तो तीसरे का जो राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन गैस एवं आयरन क्लोराइड बनता है, बी राइट हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है, श्याम श्वेत फोटोग्राफी में प्रयुक्त होती है। तो श्याम श्वेत फोटोग्रा-, फोटोग्राफी में प्रयुक्त होती है दोस्तों, वो है आपका एजीसीएल। जी हाँ, ये पहला ऑप्शन राइट हो जाएगा एजीसीएल। तो नेक्स्ट के ऑप्शन की तरफ पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगा मुझे, तो पढ़ेंगे ही नहीं हम, थोड़ा फटाफट कराने का क्वेश्चन प्रयास करते हैं।
जब कॉपर सल्फेट विलयन में लोहे का टुकड़ा डालते हैं तो कॉपर व फेरस सल्फेट बनते हैं, यह अभिक्रिया कहलाती है। प्रतिस्थापन अपक्रिया, योगात्मक अपक्रिया, उष्मीय वियोजन, उष्मीय अपघटन। तो ऑप्शन नंबर इसका राइट हो जाएगा प्रतिस्थापन अपक्रिया, अर्थात ए। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. Next question की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, फाइव तक तो आपने कर ही लिया है। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखिए, थोड़ा फटाफट करते हैं। प्रतिस्थापन अपक्रिया निम्न में से किसका गुण होता है? प्रतिस्थापन अपक्रिया निम्न में से किसका गुण होता है? एल्कीन का, एल्काइन का, पैराफिन का, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एल्कीन का। क्वेश्चन नंबर सेवन है, शुद्ध जल का पीएच मान होता है जीरो वन सेवन फोर्टीन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेवन। शुद्ध जल का जब भी पीएच मान पूछा जाएगा तो आप हमेशा क्या बताइएगा? सेवन बताइएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है दोस्तों, देखिए क्षारीय विलयन का पीएच है या पीएच मान होता है, किसी भी प्रकार से पूछ सकता है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, क्षारीय विलयन पूछे या अम्लीय विलयन, मैं यहाँ पे दो कंडीशन आपको समझा दे रहा हूं क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा बच्चे सस्पेंस में पड़ जाते हैं और गलत करके चले जाते हैं। देखिए अगर क्षारीय विलयन का पीएच मान पूछे तो क्षारीय हमेशा क्या होगा? क्षारीय विलयन का जो पीएच मान होगा सात से अधिक होगा। अगर अम्लीय विलयन का अगर पीएच मान पूछे, ध्यान दीजिएगा, अम्लीय विलयन, अगर आपसे अम्लीय विलयन का पीएच मान पूछेगा तो वो सात से कम होगा, उसका आंसर क्या होगा? सात से कम। लेकिन अगर आपसे क्षारीय विलयन का पीएच मान पूछेगा तो हमेशा ऑप्शन बताइएगा सात से अधिक, और अम्लीय विलयन पूछेगा तो सात से कम। क्लियर हो गया? तो चलो दोस्तों अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन, और ये क्वेश्चन बहुत बार आपके Board exam में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए उपयोगी पदार्थ है धावन सोडा, बैंकिंग सोडा, फिटकरी या बिरंजक चूर्ण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बिरंजक चूर्ण। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धावन सोडा का रासायनिक सूत्र है। क्या बोला है दोस्तों? ये देखिए, ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बोला है धावन सोडा का रासायनिक सूत्र है, तो धावन सोडा का रासायनिक सूत्र होता है N A two C O three into ten H two O. ठीक है, क्लियर। आप सिर्फ क्वेश्चन का आंसर तैयार रखिए बस, सभी ऑप्शनों को रटना की जरूरत नहीं है, सिर्फ क्वेश्चन आंसर, क्वेश्चन आंसर तैयार करिए। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, खाने के सोडे का रासायनिक सूत्र है। तो खाने के सोडे का जो रासायनिक सूत्र होता है वो होता है N A H C O three. Clear. Question number twelve है, निम्नलिखित में दुर्बल अम्ल है। देखिए ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, तो इस बार भी आप ध्यान दीजिएगा। बोला है निम्नलिखित में दुर्बल अम्ल है, तो दुर्बल अम्ल कौन सा है? चलिए ऑप्शन पहले देखिए, उसके बाद H C L, H C N, H N O three, H two S O four. तो जो एच सी एन होता है ये दुर्बल अम्ल होता है। क्या होता है? दुर्बल अम्ल, अर्थात ऑप्शन नंबर बी इसका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, लेड बैटरियों में प्रयुक्त किए जाने वाला अम्ल है या किया जाने वाला अम्ल है? नाइट्रिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ये सभी। तो दोस्तों लेड बैटरी में हमेशा प्रयुक्त होता है सल्फ्यूरिक अम्ल। क्लियर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में प्रबल क्षार है। अभी आपने देखा दुर्बल अम्ल है, अब यहाँ पे पूछ रहा है प्रबल क्षार है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। तो प्रबल क्षार जो होता है के ओ एच होता है, ठीक है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, क्लियर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, प्रबल अम्लीय विलयन में मेथिल ऑरेंज सूचक का रंग होता है, लाल का होता है, पीला का होता है, नीला का होता है या रंगहीन होता है। तो मेथिल ऑरेंज जो होता है वो प्रबल अम्ल में हमेशा क्या होता है? रंगहीन होता है। क्लियर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों, question number sixteen. Question number sixteen है, धावन सोडे का रासायनिक नाम है सोडियम क्लोराइड, सोडियम कार्बोनेट। तो धावन सोडे का जो रासायनिक सूत्र है और रासायनिक नाम है वो होता है सोडियम कार्बोनेट। क्लियर। अगर इसका सूत्र की, इसके सूत्र की बात किया जाए तो धावन सोडे का यहाँ पे जो सूत्र होता है N A two C O three into ten H two. अभी मैंने इसके पहले क्वेश्चन इस पर बताया, ठीक है, क्लियर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देख लीजिए, एच टू एस या H two S O four या अम्लीय विलयन का पीएच मान पूछे तब आप क्या बताएँगे? देखिए मैंने आपको क्या बताया, अम्लीय विलयन का जो पीएच मान होता है वो हमेशा क्या होता है, सात से कम। अगर क्षारीय विलयन की बात की जाएगी तो सात से अधिक हो जाएगा। तो एच टू एस ये भी अम्लीय विलयन है, H two S O four ये भी अम्लीय विलयन है, यहाँ पे अम्ल, ये तो दोनों अम्ल है ही। और अम्लीय विलयन की बात किया तो अम्ल की जब भी बात किया जाए और उसका पीएच मान पूछा जाए तो हमेशा सात से आप क्या बताएँगे, कम बताएँगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या है। तो अम्लीय हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या जो होती है सल्फ्यूरिक अम्ल में वो कितना होता है, दो होता है। क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित में से अम्लीय लवण है। निम्नलिखित में से अम्लीय लवण है NaCl, NaHO HSO4, Na2SO4, KCN। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B NaHSO4, ये अम्लीय लवण है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। बोला है पेयजल को जीवाणु रहित करने में प्रयोग किया जाता है। पीने वाले पानी को अगर जीवाणु रहित करना है तो उसमें हम क्या प्रयोग करते हैं, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। CaOCl2 अर्थात bleaching powder, CaCl2, CuCl2, CaCO3। तो इसमें देखिए हमेशा ब्लीचिंग पाउडर का प्रयोग करते हैं पानी को साफ करने के लिए, कीटाणुओं को मारने के लिए, जीवाणु रहित करने के लिए। तो CaOCl2 अर्थात ब्लीचिंग पाउडर, कभी कभी ब्लीचिंग पाउडर दे देगा, CaOCl2 नहीं दिया रहेगा, तो याद रखिएगा CaOCl2 दिया है जीवाणु रहित पानी बनाने के लिए, पेयजल को जीवाणु रहित करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, C S, C A O C L two करिएगा। अगर ये नहीं दिया, ब्लीचिंग पाउडर लिखा है, तो इसका मतलब ब्लीचिंग पाउडर आपको टिक करना है, ठीक है। ट्वेंटी वन नंबर का क्वेश्चन है, इसमें बोला है लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र है PbNO3, Pb of NO3 का होल ट्वाइस। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा PbNO3 का होल ट्वाइस, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ट्वेंटी वन नंबर का। क्लियर। ट्वेंटी टू देखिए दोस्तों क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित नहीं करती है। ध्यान दीजिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सब मैं यहाँ पे करा दे रहा हूं, और इससे मैं गारंटी दे रहा हूं इससे बाहर आपके Board exam में एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा तो नहीं आएगा, रट लो जितना भी बता रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। देखिए निम्न में से कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित नहीं करती है, तो कौन सी धातु अम्ल से विस्थापित नहीं, मैंने आपको बताया क्या, सी you copper, इसके पहले मैंने भी एक बताया क्वेश्चन, ठीक है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्न में से कौन सी धातु अम्ल में से हाइड्रोजन विस्थापित करती है। यहां पे हाइड्रोजन विस्थापित नहीं करती है तो कॉपर, और कौन करती है पूछ ले तो यहां पे देखिए दो होता है, मैग्नीशियम भी करता है और जिंक भी करता है, तो यहां पे दोनों ऑप्शन दे रहेगा तो यही आपको करना है। अगर मान लीजिए एक ही ऑप्शन दिया तो मैग्नीशियम या तो जिंक, तो आपको क्या करना है, किसी एक को टिक लगाना है, ठीक है। तो इसमें देखिए आम अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित कौन करता है, मैग्नीशियम भी और जिंक भी, और कौन नहीं करता वो है कॉपर। क्लियर। 24 नंबर क्वेश्चन है, लोहे के फ्राइंग पैन को जंग से बचाने के लिए निम्न में से कौन सी विधि उपयुक्त है। 24 क्वेश्चन है, ग्रीस लगाकर, पेंट लगाकर, जिंक की परत चढ़ाकर, ये सभी। अगर लोहे के फ्राइंग पैन, पैन को जंग से बचाना है तो उसमें जिंक की आपको क्या करना है, परत चढ़ा देना है, ठीक है, अर्थात ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। 25 नंबर क्वेश्चन है, मैट में मुख्यतः होता है F E S, C U two S, F E S तथा C U two S, C U two S तथा F E two S three. तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, एफ ई एस तथा सी You to S. ठीक है, क्लियर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 26, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फफोलेदार कापर है, फफोलेदार कापर है शुद्ध कापर, कापर अयस्क और कापर की मिश्र धातु, कॉपर जिसमें 2% अशुद्धियां हो। तो फफोलेदार कॉपर वही होता है जिसमें 2% क्या होता है, अशुद्धियां हो। कॉपर में 2% अशुद्धियां होती हैं, वही फफोलेदार कॉपर है। कॉपर अर्थात अंठानवे परसेंट क्या होती है, शुद्ध होती है। जो अट्ठानवे परसेंट ही शुद्ध होती है उसे हम फफोलेदार कॉपर कहते हैं। देखिए इसमें दो तरीके से क्वेश्चन बनता है। यहाँ पर फफोलेदार कॉपर का है, फफोलेदार कॉपर में कितना परसेंट होता है, अगर इस तरीके कितना मात्रा होता है तो अंठानवे परसेंट होता है कॉपर की मात्रा। और यहाँ पर देखिए अशुद्ध कितना होता है, 2%। इस, इस तरीके से क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछ सकता है। अशुद्धियां पूछेगा तो 2% और कितने परसेंट कॉपर की मात्रा होती है तो अंठानवे परसेंट। क्लियर। चलो बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 27, copper pyrite को वायु में गर्म करके सल्फर को दूर करने को क्रिया को हम क्या कहते हैं? तो निस्तापन जी नहीं, भर्जन, हाँ भर्जन कहते हैं। कॉपर पायराइट को वायु में गर्म करके सल्फर को दूर करने की क्रिया को हम क्या कहते हैं? भर्जन कहते हैं। क्लियर। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 28, परावर्तनी भट्टी का उपयोग होता है प्रगलन में, निस्तापन में, बेसेमरीकरण में या अतिशीतलन में। तो दोस्तों जो परावर्तनी भट्टी का उपयोग करते हैं वो हम कह, करते हैं निस्तापन में। किसमें करते हैं? निस्तापन में। क्वेश्चन नंबर 29 है, पीतल है, आपको पीतल बताना है, धातु है, अधातु है, उपधातु है या मिश्र धातु है। तो आपको पता है पीतल जो है वो कैसा धातु है, मिश्र धातु है। ठीक है, तीस, तीस नंबर का क्वेश्चन है, अमलगम होते हैं उपधातु, मिश्र धातु, यौगिक, विषमांगी मिश्रण। तो अमलगम जो होता है वो होता है विषमांगी मिश्रण होता है। ठीक है, 31 नंबर क्वेश्चन है, एंटीमनी है, धातु है, अधातु है, उपधातु है या मिश्र धातु है। तो एंटीमनी दोस्तों कैसी धातु है, कैसी धातु है, उपधातु है। क्लियर। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 32, एल्काइन का सूत्र है, एल्काइन का सूत्र होता है C three H four. Clear. 33 question है, ब्यूटेनॉन में क्रियात्मक समूह है। तो ब्यूटेनॉन में जो क्रियात्मक समूह होता है double bond C double bond O. Clear. चलिए थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, प्रोपेनल में क्रियात्मक समूह है। तो प्रोपेनल में क्या होता है क्रियात्मक समूह दोस्तों? इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा right, bond C H O, अर्थात बांड का मतलब सिंगल बांड। क्लियर? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। थोड़ा फटाफट करने का प्रयास करते हैं क्योंकि सिंपल क्वेश्चन है, ये सब रटने वाली क्वेश्चन है, यहाँ ज्यादा समझाने की जरूरत है नहीं। थर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस यौगिक में एल्कोहली समूह उपस्थित है? एल्कोहली समूह उपस्थित है। C S three bond C O bond O H, C S three bond C H two bond O H, ये राइट हो जाएगा इसका, ठीक है। C H three C H two और फिर बांड ओ एच, ये बांड यहाँ पर लगा रहेगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एल्कोहली समूह की उपस्थित किसमें होता है? C S three bond C H two bond O H में। Clear? Thirty six number question है, एसिटिक अम्ल में कितने अम्लीय या विस्थापनी हाइड्रोजन परमाणु है? एच का मतलब हाइड्रोजन परमाणु है, किसमें पूछा जा रहा है? एसिटिक अम्ल में। तो कितना होता है? आप एक होता है, तो अर्थात ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। क्लियर? चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए दोस्तों question number thirty seven, question number thirty seven है, निम्नलिखित में से किस यौगिक में कीटोनी समूह उपस्थित है? Option A B C D. Option A है H bond C double bond O bond H, ठीक है, ऊपर डबल बांड ओ के साथ लगा है सी का यहाँ पे, ठीक है, बॉन्ड जो है, क्लियर। और यहाँ पे C S three bond C bond H double bond के साथ ओ लगा हुआ है, और यहाँ पे C S three bond C bond O H double bond के साथ ओ लगा हुआ है, C S three bond C double C S three bond C bond C S three double bond O, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यही वाला, ठीक है, C S three bond C C S three और डबल बांड के साथ ऑक्सीजन लगा हुआ है, ठीक है, तो यही हो जाएगा कीटोनी समूह उपस्थित। क्लियर? थर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। अब हम देखते हैं थर्टी एट क्वेश्चन को। एसीटोन अर्थात C S three C O C S three का आईयूपीएसी नाम है। एक आईयूपीएसी नाम आपके Board exam में पूछेगा, ठीक है, किसी का भी पूछा जा सकता है, और जिसका ज्यादा पूछा जाता है और जिसके पूछे जाने की संभावना है, मैं यहाँ पे नीचे आपका लिख दिया हूं, सबको तैयार कर लो, यहां से एक आपका फंस जाएगा, पक्का है फंस जाएगा, ठीक है। तो एसीटोन, एसीटोन का फार्मूला होता है C S three C O C S three का आईयूपीएसी नाम है। यहाँ पे आईयूपीएसी नाम से क्वेश्चन आएगा, हर साल आता है, तो आईयूपीएसी नाम होता है इसका प्रोपेनॉन, ठीक है। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम है। एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम पूछा जा रहा है, तो एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी जो नाम होता है वो होता है एथेनोइक अम्ल। क्या होता है? एथेनोइक अम्ल। थर्टी नाइन क्वेश्चन हो गया। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी। तो क्वेश्चन नंबर जो फोर्टी है इसमें बोला है फॉर्मेल्डिहाइड का आईयूपीएसी नाम है। तो फॉर्मेल्डिहाइड का जो आईयूपीएसी नाम होता है वो होता है methanal. Question number forty one है, एसिटल्डिहाइड का आईयूपीएसी नाम है। तो एसिटल्डिहाइड का आईयूपीएसी नाम होता है एथेनल। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से असंतृप्त यौगिक है। असंतृप्त यौगिक है तो असंतृप्त एथेन, मेथेन, एथिलीन। एथिलीन इसका राइट आंसर हो जाए क्या? एथिलीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी थ्री, प्रयोगशाला में सर्वप्रथम किस कार्बनिक यौगिक का सर्वप्रथम सर्वप्रथम निर्माण हुआ था? तो किसका सर्वप्रथम निर्माण किया गया था प्रयोगशाला में? वो है यूरिया का। किसका निर्माण किया गया था? यूरिया का। क्लियर हो गया दोस्तों? तो चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 44, लिथियम का विकर्ण संबंध दर्शाता है। तो लिथियम का जब भी विकर्ण संबंध की बात किया जाए वो होता है मैग्नीशियम, या मैग्नीशियम का किससे विकर्ण संबंध है? तो लिथियम के साथ। हमेशा याद रखिएगा लिथियम मैग्नीशियम, मैग्नीशियम से पूछेगा तो लिथियम क्लिक करना, ठीक है। अगर यहां मैग्नीशियम देखिए बोलेगा मैग्नीशियम का विकर्ण संबंध किसके साथ है, ठीक है, तो लिथियम के साथ, और लिथियम विकर्ण संबंध दर्शाता है तो मैग्नीशियम के साथ। क्लियर, ऑप्शन नंबर डी यहां पे राइट है। 45 नंबर का क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, निरूपक या प्रारूपिक तत्व है। देख, देखिएगा ध्यान से देखिएगा, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, निरूपक प्रारूपिक तत्व है, तो यहां पर सोडियम, क्या है? Sodium, Na. 46 question है आपका, आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर परमाणु त्रिज्या क्या होती है? दोस्तों यहां पे हमेशा ध्यान दीजिएगा, आवर्त में अगर हम बाएं से दाएं जा रहे हैं तो परमाणु त्रिज्या हमेशा क्या होती है? घटती है, ठीक है। 47 नंबर क्वेश्चन है, आवर्त में तत्वों के ऑक्साइडों के धात्विक गुण तथा परमाणु क्रमांक में क्या संबंध होता है? क्या संबंध होता है? तो वितनानु, विततानुपाती होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। क्या 47 है? नहीं दोस्तों, व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है, ये दोस्तों गलती हो गया, और व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा व्युत्क्रमानुपाती। क्लियर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 48 को। 48 नंबर क्वेश्चन है, उभयधर्मी ऑक्साइड है, तो उभयधर्मी ऑक्साइड जो है दोस्तों वो है A L two O three, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। 49 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अम्लीय ऑक्साइड है, तो अम्लीय ऑक्साइड है दोस्तों P two O five. Question number fifty है, निम्नलिखित में से कौन अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आयरन एफ, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मैंने आपको यहाँ पे 50 क्वेश्चन बताए हैं, पचासों क्वेश्चन को अगर अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो 6 नंबर आपका यहाँ से पक्का हो जाएगा। 6 नंबर पक्का होने का मतलब Chemistry से 6 नंबर का क्वेश्चन आएगा। अब जैसा कि आपको पता है कि बायोलॉजी 7 और फिजिक्स से 7-7 नंबर क्वेश्चन आएगा, टोटल 20 बहुविकल्पी प्रश्न आएंगे। और हाँ, 90% के ऊपर आप रिजल्ट चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। इस चैनल पर फ्री में सभी सब्जेक्टों की तैयारी कराई जा रही है, वो भी Board exam से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अब हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट सब्जेक्ट के वीडियो के साथ। कुल मिलाकर हम आपका सिलेबस पूरा कराने वाले हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो।
और घर बैठे आसानी से तैयारी करो Board exam की। 90 परसेंट रिज़ल्ट आसानी से लाओ, 90 परसेंट के ऊपर ही रिज़ल्ट आएगा, उससे नीचे नहीं आएगा। जो जो मैं पढ़ा रहा हूँ अगर उसको आप तैयार करके जाओगे तो ठीक है। तो चलो दोस्तों, हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।